इस वीडियो में मैं pf advance निकाल रहा हूँ। आप देख लीजिए, ऑनलाइन सर्विस में जाना है, क्लेम में जाना है और मेरा कितना पैसा है, मेरा मात्र चौबीस हज़ार रुपये है। इसमें से मैं जो अप्लाई कर रहा हूँ ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये का अप्लाई कर रहा हूँ। तो अगर आपको भी pf से एडवांस निकालना हो तो क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं, कैसे आपको अप्लाई करना होता है, इस वीडियो में कंप्लीट आपको जानकारी मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सागर है, मैं pf का काम करता हूँ फीस लेकर। अगर आपको अपना काम ठीक से करना हो, आप इस वीडियो को गाइड करके एक एक स्टेप फॉलो कीजिए, आप अपना फॉर्म भर पाएंगे। लेकिन अगर आपको मुझसे हेल्प चाहिए हो, आपको फॉर्म भरवाना हो या कंसल्ट करना हो, तो आप मुझसे कांटेक्ट करके कंसल्ट कर सकते हैं और फॉर्म भी भरवा सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में जो टॉपिक है हमारा फॉर्म 31 का है। फॉर्म 31 में हम अपना यहाँ पे काम करने जा रहे हैं कि हम अपना फॉर्म भरेंगे। तो हमें फॉर्म भरने के लिए सीधे सीधे ऑनलाइन सर्विस पे आना है, क्लेम पे आना है, वेबसाइट खोलनी है। वेबसाइट खोलने का मेर-, मेरी जानकारी में अगर आप ऑनलाइन देख रहे हैं तो आपको वेबसाइट पता होगी। इस, इसे मेंबर होम बोला जाता है। मेंबर होम की वेबसाइट कैसे खोलनी है, अगर आपको मैं ज़ीरो से दिखाऊं तो आपको लिखना है uan लॉगिन भी आप लिख सकते हैं या मेंबर होम आप लिख सकते हैं। दोनों चीज़ें आप लिखेंगे तो आपके पास इस तरह की वेबसाइट खुल के आएगी। इस वेबसाइट पे आने के बाद आप uan नंबर पासवर्ड से लॉगिन करेंगे। अगर uan पासवर्ड ना हो, फॉरगेट पासवर्ड करेंगे। uan पासवर्ड बना लेने के बाद आप अपना लॉगिन करने के बाद इस तरह से होम पेज पे आ जाएंगे। होम पेज पे मैनेज में जाके केवाईसी है, केवाईसी में आप अपना बैंक वगैरह देख सकते हैं। अगर ऑलरेडी बैंक लगा है तो यहाँ केवाईसी में देख लीजिए कि ये बैंक लगा है, इसी बैंक में आपको pf निकालने को मिलेगा। ठीक है, हम यहाँ जो अप्लाई कर रहे हैं ऑनलाइन सर्विस पे गए, क्लेम पे गए। क्लेम पे जाने के बाद हम यहाँ अपना, अ, बैंक डिटेल एंटर करेंगे। तो बैंक डिटेल यहाँ पे मैं देख लेता हूँ, इन्होंने जो हमसे फॉर्म भरवाने के लिए भेजा है, यहाँ पे बैंक इन्होंने चेंज कराया था, तो पुराने पर्सन है लेकिन अभी फ़िलहाल बैंक चेंज हो गया है। तो यहाँ हम अकाउंट नंबर एंटर कर देते हैं 084। ये हमने वेरीफाई कर लिया। वेरीफाई करने के बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे आ जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप पे आने पे हमें बोला जाएगा कि आप सर्विस सेलेक्ट कीजिए, आप किस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं ये सिलेक्ट कीजिए। तो देखिए अभी हम नौकरी कर रहे हैं तो हमारे पास फॉर्म 31 ही आएगा। सर्विस सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, पर्पस, अमाउंट, एड्रेस, चेक। यहाँ पे I agree करेंगे, आधार ओटीपी आएगा और हमारा काम हो जाएगा। तो हम यहाँ सर्विस सेलेक्ट करने चलते हैं तो एक ही सर्विस है। रीज़न में हम इलनेस लिखते हैं। क्या हमें कोई डॉक्यूमेंट लगेगा? नहीं जी, कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा। सिंपल सा आप यहाँ पे अपना जो ऑप्शन है वो ऑप्ट कर लीजिए। किसी भी तरह से आपसे कोई इंक्वायरी नहीं होगी कि आपने इलनेस भरा है तो कौन सी बीमारी है, या फिर आपकी कंपनी में नहीं पूछा जाएगा कि भाई इसने बीमारी बताई है तो बताओ बीमार है या नहीं है। तो निश्चिंत रहें, ये चीज़ जो है मैं आपको दावे से कह रहा हूँ।
आप बिल्कुल निश्चिंत होकर अपना इलनेस से एडवांस निकाल सकते हैं और ये एडवांस जो होगा ये आपके एम्प्लॉय शेयर में से दिया जाएगा आपको। ठीक है, एम्प्लॉय शेयर एम्प्लॉयर शेयर क्या होता है मैं थोड़ा आपको अभी गाइड कर देता हूँ। फिलहाल हम यहाँ पे जो चेक है वो चेक लगा रहे हैं। ये हमने चेक लगा दिया। चेक लगाइए या पासबुक लगाइए। अगर पासबुक लगाएंगे तो पासबुक के ऊपर स्टैंप होनी चाहिए और इनिशियल होने चाहिए, ऑटोग्राफ जैसा होना चाहिए। ठीक है, हम यहाँ आधार ओटीपी भेजते हैं। जब तक यहाँ से ओटीपी आ रहा है उसके बाद हम यहाँ पे ओटीपी सबमिट करते हैं। तब तक मैं आपको एम्प्लॉय शेयर दिखा देता हूँ, कितना बैलेंस आपको आएगा वो भी दिखा देता हूँ। पासबुक पे जाएंगे, यहाँ आप नीचे आएंगे तो आपको नज़र आएगा कि इस मेंबर ने पहले भी फॉर्म भरा हुआ है। जैसे यहाँ 7,300, यहाँ पे 6,500 और ये जो विड्रॉ किया गया है इसे बोला गया है 68J। 68J का मतलब होता है इलनेस रीजन। तो हम पहले निकाल चुके हैं। इसमें कैसे होता है, इसमें ये होता है कि जो सैलरी होती है सैलरी का 6 टाइम निकल सकता है या फिर आपका जो बैलेंस अवेलेबल है उस लिमिट तक मैक्सिमम निकल सकता है। मतलब ये हो गया कि देखो जैसे सैलरी यहाँ पे 15,000 है, अब अगर यहाँ किसी की सैलरी 1 लाख रुपए लिखी हुई है तो 1 लाख इंटू छः मतलब वो 6 लाख रुपए इलनेस में निकाल सकता है। ठीक है, और या फिर मान लो उसका बैलेंस ही 5 लाख है। ठीक है, अगर उसका बैलेंस 5 लाख है और वो एलिजिबल है 6 लाख के लिए तो मैक्सिमम जो मिलेगा वो एम्प्लॉय बैलेंस जितना मिलेगा तो 5 लाख रुपए उसको मिलेगा। बहुत सारे लोग गलत अनुमान लगाते हैं कि 50% मिलता है, 75% मिलता है, ऐसा नहीं है। ये सभी चीज़ें जो है एडवांस का एक फॉर्मूला बना हुआ है, उस फॉर्मूले के हिसाब से मिलता है। ये फॉर्मूला सिस्टम में ऑटोमेटिक चढ़ा हुआ है। अगर आपको चाहिए कि भाई मैक्सिमम कितना मिल सकता है तो मैक्सिमम में जितना एम्प्लॉय शेयर हो उतना आप डाल दो। अगर आपके 5 साल से ज़्यादा सर्विस है तो आपके पास और भी ऑप्शंस खुल जाते हैं। लेकिन जैसा कि आप इस मेंबर के केस में देख रहे हो कि इस मेंबर का अगर हम फॉर्म भरने जा रहे हैं तो हमें ये सारे ऑप्शंस आ ही नहीं रहे, क्योंकि इसके लिए हमारी लंबी सर्विस होनी चाहिए। जैसे 60-60 महीने लिखे हैं तो 60 महीने मतलब 5 साल की आपकी सर्विस होनी चाहिए। फिलहाल हमारे पास यहाँ ओटीपी आ गया है तो हम यहाँ पे ओटीपी एंटर कर देते हैं। इस ओटीपी को एंटर करने के बाद हमारा फॉर्म फाइल हो गया। इसे हम अपना डाउनलोड कर लेते हैं। अपने रिकॉर्ड के लिए हमने डाउनलोड किया है। इसको कहीं भी शो नहीं करना है, कहीं भी ऐसा नहीं कि आपको pf ऑफिस जाके देना है या कंपनी को इन्फॉर्म करना है। ये आप देख सकते हैं कि हमारा फॉर्म अभी सबमिट हो चुका है। ऑनलाइन सबमिटेड पोर्टल आ रहा है। नेक्स्ट ये आगे चल के under process हो जाएगा। अंडर प्रोसेस के बाद जितना अमाउंट सेटल होना है वो सेटल हो जाएगा। इस तरह से आपका एडवांस निकलने का फॉर्म भर गया। इसमें टाइम कितना लगेगा? इसमें टाइम लग सकता है 5 दिन से 15 दिन या 20 दिन तक लग सकता है। कुछ pf ऑफिस एक दिन में भी सेटल कर देते हैं, लेकिन ज़्यादातर pf ऑफिस 5 दिन से 20 दिन तक का टाइम लगाते हैं। इतने ही एवरेज टाइम में आपका आएगा। जो मैं आपको कह रहा हूँ, क्या मैं ये आपको दिखा सकता हूँ? बिल्कुल दिखा सकता हूँ।
आप जाएंगे क्लेम में, आप जाएंगे सेटल क्लेम में। सेटल क्लेम में आप देखेंगे तो यहाँ पे इस दिन हमने फॉर्म भरा था, 30 नवंबर को भरा था, 1 2 3, 3 दिन में पास हो गया, ठीक है। 29 तारीख को हमने भरा था, 29 तारीख को ही पास हो गया। 25 तारीख को भरा था, 25 तारीख को ही पास हो गया। आप देख सकते हैं एक एक दिन में भी फॉर्म पास हो रहा है। 16 तारीख को भरा था, 19 दिन में, 19 तारीख को पास हो गया, मात्र 3 दिन में पास हो गया। 13 तारीख को भरा, 14 तारीख में पास हो गया। लेकिन इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि आपका भी इतने ही जल्दी हो जाएगा। ये case to case, PF office to PF office depend करता है। आप एक एवरेज टाइम मान के चलो 5 दिन से 15 दिन का टाइम लगेगा। जब सेटल हो जाएगा तो आपको सेटल क्लेम में दिखाई देगा। जब तक पेंडिंग है तब तक पेंडिंग में आपका पड़ा रहेगा, यहाँ पेंडिंग क्लेम में पड़ा रहेगा। हमने अभी अभी फॉर्म भरा है तो ये यहाँ पे पेंडिंग में नेक्स्ट डे आएगा, ठीक है, नेक्स्ट डे आ जाएगा। नेक्स्ट डे के बाद जब ये पेंडिंग से सेटल में जाएगा या फिर रिजेक्टेड में जाएगा, क्योंकि इनका फॉर्म मैं ही भरता आ रहा हूँ लंबे समय से, तो इनका कोई भी रिजेक्ट नहीं हुआ है, ऑलवेज इनका सेटल हुआ है। तो आप अपना फॉर्म खुद से भर रहे हैं, अच्छी बात है, आप खुद से भर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत है, कौन आपको मिलेगा, किससे आप बात करोगे, कौन भरोसेमंद है जो आपका इस तरह से PF का फॉर्म भर सके, तो आप मुझसे फॉर्म भरवा सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।